असकार वेब दुनिया खेल समाचारों में आपका स्वागत है विशुकप 2015 के दूसरे सेमी फाइनल मुकाबले में भारती टीम का मुकाबला महामानो टीम आस्टेलिया से होने जा रहा है ऐसे में भारती गेंदबाजों का रोल एहम हो सकता है शमी अन्कमपनी पर टीम इंडिया को सेमी फाइनल में पहुचाने की जिम्यदारी ऑस्टेलिया ने वर्ल्ड कप के तीसरे क्वाइनल में पाकिस्तान को हरा कर सेमी फाइनल में प्रवेश कर लिया है जहां उसका मुकावला 26 मार्च को सिडनी में टीम इंडिया से होगा इस वर्ल्ड कप में टीम इंडिया ने अब तक एक भी मैच नहीं गवाया है और अब सेमी फाइनल में उसके सामने है वह उस्टेलिया टीम जो अपने घरिलू मैदान में बहुत मजबूत है ऐसा नहीं है कि टीम इंडिया सेमी फाइनल में उस्टेलिया को हरा नहीं सकती उमेश की तेजी और शमी की स्विंग भी उस्टेलियाई बलेबाजों को तंग कर सकती है अब तक वर्ल्ड कप में 17 विकेट ले चुके शमी के साथ उमेश यादव और मोहिश शर्मा शुरुआती औरो में और शमी बलेबाजों पर अंकुस रखें तो दबाव में ला सकते हैं उन्हें इसके लिए उसे बलेबाजों के साथ साथ गेंद बाजों का भी साथ चाहिए अब तक वर्ल्ड कप में बहतरीन प्रदर्शन करने वाले मोहमाश शमी पर उस्टेलियाई बलेबाजों को पोकने का जिम्मा होगा शमी स्विंग के साथ साथ शॉर्ट पिस गेंद करने में भी माहिर हैं उमेश यादव महिश शर्मे के साथ वे उस्टेलियाई बलेबाजों पर दबाव बना सकते हैं पहाद टीम की ताकत उसकी बलेबाजी है लेकिन बलेबाज भी एक निश्यत रनसंख्या ही बना सकते हैं इसके बाद दारो मदार फिर गेंद बाजों पर होगा ऐसे में अब तक वर्ल्ड कप 2015 के सभी मैचों में विरोधी टीम को आल आउट करने वाली समी एंड कमपनी पर भारती टीम को सेमी फाइनल में पहुचानी की जिम्मेदारी होगी यह थे आज के वेब दुनिया खेल समचा विश्कप 2015 से जुड़ी और खबरों को बढ़ने के लिए लोगिन कीजिए हमारी वेब साइट www.webdunia.com